आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ को लेकर और आपकी जो है क्लास ट्वेल्थ के जैसे कि आपका प्री बोर्ड हो गया है तो उसके बाद आपके आगे के क्या प्लान रहेंगे कि आपको जो है अच्छे नंबर कैसे गेन करना है। सभी बच्चों ने अगर प्री बोर्ड दिया है तो अभी तक तो आपके रिजल्ट नहीं आए होंगे, लेकिन मैं बता दूं प्री बोर्ड का जो रिजल्ट रहता है वो बहुत बेकार रहता है, बहुत बेकार। तो आपको जो है ये लेके नहीं चलना है कि मेरे बहुत कम नंबर आए तो आप जो है बिल्कुल निराश हो जाओ एग्ज़ाम के लिए कि मैं कर ही नहीं सकता, ऐसी बात नहीं है। आपका जो एग्ज़ाम आएगा, आपके जो क्वेश्चन पेपर आएंगे जैसे Political Science, History, बहुत ईजी पेपर आएगा। आपको ये माइंड में नहीं रखना है कि पेपर बहुत हार्ड आएगा तो उसकी वजह से आप जो है तैयारी करें ही ना, या कर रहे हो तो बिल्कुल हार्ड हार्ड चीज़ों की तैयारी कर रहे हो और जो आपके सिंपल क्वेश्चन होते हैं आप उनको छोड़ते जा रहे हो। तो ये सारी चीज़ें नहीं करनी है। और हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि आपके लिए जो है हमने क्या-क्या स्टार्टिंग की है। आपके लिए जो है सिक्सटी डेज़ आपको साठ दिन देने हैं टोटल, और साठ दिनों में जो है हम आपकी ऐसी तैयारी करवा देंगे कि आप नाइन्टी फाइव प्लस जो है मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। लेकिन आप जब ही कर पाएंगे जब जो है हम जो आपको कहेंगे वो करना होगा आपको। और ये बोर्ड जो है बोर्ड की एग्ज़ाम के लिए आपका दो हज़ार इक्कीस के लिए, और आपको क्या-क्या करना है, बहुत अच्छा तरीका है कि आप जो है बहुत अच्छे नंबर पा सकते हैं। तो डिस्कस करते हैं। सबसे पहला जो है कि आपके जो एग्ज़ाम चालू है, एक बार डेट शीट हम देख लेते हैं। जो आपका डेट शीट है ट्वेल्थ का एग्ज़ाम की, तो सबसे पहला जो पेपर है आपका इंग्लिश का है। तो इंग्लिश का पेपर आपका सबसे पहला है। आपको ये देखना है इन सब में कि आपके पास सबसे कम टाइम किस सब्जेक्ट को लेकर है। हम जो है मेन सब्जेक्ट कराएंगे। वैसे आपका जो है फिजिकल एजुकेशन यहाँ तक हो गया, तो यहाँ तक हम इसकी जो इस सब्जेक्ट की बात करें तो इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करवा सकते हैं। और बाकी जो सब्जेक्ट है इंग्लिश हो गया, Political Science, हिंदी, Geography और हिस्ट्री, ये पांच सब्जेक्ट है जिसमें मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि आप 95 जो है परसेंट जो है ला सकते हैं या उससे भी प्लस ला सकते हैं। तो आपको करना क्या-क्या है, तो पहले हम ये देख लेते हैं कि इन सब्जेक्ट में सबसे कम जो है हमारे पास टाइम कौन से सब्जेक्ट में है, सबसे कम जो है टाइम। तो यहाँ पे आप इंग्लिश देख रहे हो, तो अभी तो इंग्लिश के लिए आपके पास शुरू ही पहला पेपर है तो आप स्टार्ट कर सकते हो, इसके लिए टाइम है। फिजिकल एजुकेशन इसकी बता दिया मैंने कि आपका जो है टाइम कम है, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता देंगे हम, आगे डिस्कस करने वाले हैं हम क्या-क्या करवाएंगे। Political Science के लिए आपके पास टाइम है, हिंदी के लिए आपके पास टाइम है, Geography के लिए आपके पास टाइम नहीं है, और हिस्ट्री हो गया तो हिस्ट्री के लिए भी आपके पास सात दिन बच जाते हैं, यानी यहाँ तक भी टाइम है आपके पास। तो मैं हर एक सब्जेक्ट का मिनिमम जो है आपका 10 दिन लूँगा, जिसमें 10 दिन की क्लास में आप एक सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ मैं, उसमें अच्छे खासे स्कोर प्राप्त करेंगे। पहले हम बात करेंगे जो सब्जेक्ट हम कराने वाले हैं, जिससे आप बहुत अच्छा खासा जो है आपको दो महीना का जो टाइम है वो देना है हमें, और जो हम कहेंगे वो करिए, पक्का आपको जो है 95 प्लस जो है वो नंबर मिलेगा। तो उसमें देखते हैं सबसे पहले जो हमने लिया है आपका एक ये शेड्यूल है, ये आपकी जो है हमने एक तरह से बनाया है शेड्यूल कि आपको क्या-क्या पढ़ना है, किस टाइम पे कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है। तो सबसे पहला जो है ज्योग्राफी लिया हमने, क्योंकि इसमें हमने देखा है कि इसमें सिर्फ आपके बहुत कम टाइम है, दो दिन का टाइम है, तो इतने में आपकी जो है तैयारी नहीं हो पाएगी। हम जो है ज्योग्राफी की जो है ग्यारह तारीख से लेके बीस अप्रैल तक, आपका ग्यारह अप्रैल हो गया और बीस अप्रैल तक आपका चलेगा ज्योग्राफी। और इसके बाद की बात करें इसमें कराएंगे क्या हम, तो ज्योग्राफी के जो आपके प्रीवियस टेन ईयर क्वेश्चन पेपर है, टेन ईयर जो आपके आते हैं ten year question paper, ten year paper करवाएंगे, साथ ही इसके हम आंसर डिस्कस करेंगे आपके साथ। और जो है ये आपकी वीडियो जो आएगी रोज़ ग्यारह से लेकर बीस तारीख तक ये ज्योग्राफी की वीडियो आएगी, जिसमें आपका जो है टाइम सा-, साढ़े सात से आठ बजे के बीच होगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। और जो है इसमें हम डिस्कस क्या करेंगे, क्वेश्चन पेपर दो हज़ार बीस का, आपका दो हज़ार दस से लेकर बीस तक के जो हम क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे। और हंड्रेड एंड टेन परसेंट कह रहा हूँ मैं कि होता ही नहीं है ऐसा कि क्वेश्चन पेपर से बाहर आया हो क्वेश्चन एक आध छोड़कर। तो प्रीवियस ईयर के आपको जो है क्वेश्चन पेपर सोल्व करवाया जाएगा आंसर के साथ, और इसमें जो है ये साढ़े सात बजे से आठ बजे के बीच वीडियो आएगी। और इसके अलावा जो ज्योग्राफी है आपका मैप का वीडियो हो गया, वो सारी वीडियो जो आपको अलग से मिल जाएगी, लेकिन एक टाइम रहेगा साढ़े सात से आठ, उतने बजे आप क्वेश्चन पेपर की वीडियोज़ ही देखेंगे। तो आपने ज्योग्राफी का समझ लिया कि आपके ग्यारह से बीस तारीख तक जो है आपका ज्योग्राफी का पेपर है। ज्योग्राफी का जो है क्वेश्चन पेपर प्रीवियस टेन ईयर के हम डिस्कशन करेंगे आंसर के साथ। ये आपका ज्योग्राफी हो जाता है, क्योंकि हमने ज्योग्राफी को पहले क्यों लिया, क्योंकि उसके लिए बहुत कम टाइम था। आगे बात आती है इंग्लिश की, तो इंग्लिश में काफ़ी बच्चों को बहुत सारी जो है प्रॉब्लम होगी बच्चों के मन में कि इंग्लिश का पेपर कैसे देंगे, तो हम उसका भी जो है टेन ईयर पेपर जो है आपको करवाएंगे। और साथ ही इसके अलावा जो हर एक सब्जेक्ट की वीडियो आपकी टेन ईयर चलेगा आपका जो है साढ़े सात से आठ के बीच, उसके अलावा भी वीडियोस आएगी आपकी, जैसे आपका मॉर्निंग टाइम में भी आ सकता है और आपका जो है दोपहर में भी आ सकता है दो बजे करीब वीडियो। तो उसमें जो वीडियोस आएंगी उसमें हम आपको ग्रामर करवा देंगे, जैसे लेटर का फॉर्मेट दे देंगे आपको, नोटिस कैसे करना है, आर्टिकल लिखना कैसे है, ये सारी चीज़ें। लेकिन जो साढ़े सात से आठ बजे की जो वीडियोज़ आएगी इंग्लिश की वो आपकी रहेगी। अब आपको डेट देख लेना है, इक्कीस तारीख से लेके सेकेंड मई तक जो है आपका ये आपका पेपर जो है चार तारीख को है, ये याद रखना इंग्लिश का। इसीलिए हमने जो है इधर से लिया है ताकि आपको याद रहे साथ से साथ के साथ।
तो इसमें हम टेन ईयर पेपर जो है सॉल्यूशन करेंगे, साथ ही डिस्कस करेंगे आपके साथ। और जो है अगला पेपर है आपका, इधर जो है मैंने फिजिकल एजुकेशन नहीं लिया है, उसके हम करवा देंगे, लेकिन आपका जो है टेन ईयर नहीं हो पाएगा फिजिकल एजुकेशन का। तो आगे बात करें जो हम Political Science की, तो इसके बीच आपको गैप इतना है कि हम आपके साथ डिस्कस कर सकते हैं टेन ईयर। तो हर एक ईयर का जो है हम टेन ईयर डिस्कस करेंगे इसमें Political Science का। साथ ही इसके अलग भी वीडियो पाएंगे आप, जैसे, अ, Political Science Chapter Wise आपको मैप मिल जाएगा, आपको हम जो है कार्टून करवा देंगे इसमें। लेकिन इस टाइम आपका साढ़े सात से आठ के बीच जो है आपका इसमें टेन ईयर चलेगा। Political Science का हो गया आपका, आ गया आप जो है हिंदी का। हिंदी में भी आपका टेन ईयर चलेगा और ये चलेगा आपका बीस से लेके इकतीस मई तक यहाँ लिखा हुआ है। तो आपको ये ध्यान रखना है किस किस तारीख को आपका ये आपका शेड्यूल है पूरा, ग्यारह से बीस तक आपका Geography चलेगा। फिर जो है आपका जो है इक्कीस से लेकर सेकेंड मई तक जो है इंग्लिश का चलेगा, चार तारीख को जैसे कि इंग्लिश का पेपर है। फिर Political Science चलेगा आपका नौ से लेकर अठारह मई तक और ये आपका पेपर उन्नीस तारीख को है। हिंदी का आपका चलेगा बीस से लेकर इकतीस तक और इसमें आपका जो है आप हम जो है डिस्कशन करेंगे previous ten year question paper, आपको आंसर के साथ हर एक क्वेश्चन हम बताएंगे वहाँ पर क्या इसका आंसर होगा और समझाने की कोशिश करेंगे। और जो है लास्ट आपका जो बचता है वो है हिस्ट्री। तो हिस्ट्री में आप देखोगे तो सात दिन का टाइम है, लेकिन हम इसके लिए जो कर रहे हैं इसमें आप एक दिन का दो वीडियोस पाओगे। जैसे कि आपका हिस्ट्री साढ़े सात बजे एक तो आपका रहेगा ही रहेगा, और हम जो है ये भी कर सकते हैं कि आपको, अ, दोपहर दो बजे भी जो है क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाए जाए, क्योंकि इसके लिए सिर्फ सात दिन का टाइम है और सात दिन में हमें कम से कम जो है दस जो है क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। और जिस बच्चे ने अगर टेन ईयर कर लिया हर एक सब्जेक्ट का, Geography की जैसे बात करें हम, तो Geography का आपने टेन ईयर कर लिया प्रीवियस टेन ईयर के, अ, जो आपका टेन ईयर क्वेश्चन पेपर होता है, या आपका जो है एक टेन ईयर करके भी जो है सपोर्ट मटेरियल आता है जिसमें आपके प्रीवियस टेन ईयर जो है क्वेश्चन पेपर सोल्व होते हैं, आप वो भी ले सकते हैं। साथ ही अगर आप किसी बच्चे के प-, नहीं मिलते तो हम साथ ही यहाँ पे आपको सॉल्यूशन कराएंगे और डिस्कस करेंगे आपके साथ एक क्वेश्चनों पेपर के आंसर को। और ये बच्चों क्लास बहुत ज़रूरी है आपको लेना। अगर जिस बच्चे ने ये क्लास ले ली, मैं पक्का कहता हूँ कि उसके अच्छे नंबर आएंगे। और जो है इसके अलावा भी आप वीडियोस पाएंगे, ऐसा नहीं कि आपको क्वेश्चन पेपर ही करवाया जाएगा। जैसे Geography का आपका जो है मैप आता है वो भी करवा देंगे, और भी स-, कई सारे जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी अलग से आप पाएंगे। लेकिन साढ़े सात से आठ बजे का जो आपका टाइम रहेगा उसमें आपके लिए ये आपका शेड्यूल रहेगा, आपके क्वेश्चन पेपर चलेंगे। और ये जो है डेट देख रहे होगे आप कि ग्यारह तारीख से लेके बीस तारीख तक जो है अप्रैल में, ग्यारह अप्रैल से बीस अप्रैल तक आपका Geography चलेगा, फिर इंग्लिश का चलेगा, फिर आपका Political Science, हिंदी और हिस्ट्री। ये आपके जो है पांच सब्जेक्ट जो मेन होते हैं बच्चों के, ये ज़रूर चलेंगे।
और जो है ये आपका शेड्यूल है, इस चैनल पर जो है आप पाओगे। तो आपको कल से रेडी रहना है। ज्योग्राफी का पहला जो है क्वेश्चन पेपर आएगा जिसमें हम डिस्कस करेंगे 2020 का क्वेश्चन पेपर। तो यही बताना था आज की इस वीडियो में, और आपको ये ज़रूर करना है, सभी बच्चों को क्लास ज़रूर लेनी है, जब भी आप जो है अच्छे नंबर स्कोर कर पाएंगे। और कई बच्चे जो है अभी भी कंफ्यूज है एग्ज़ाम को लेकर कि एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा, तो आपको वो सब वो सारी चीज़ें नहीं सोचनी है। अगर आप उसमें टाइम वेस्ट कर दोगे तो आप जो है आप पढ़ भी नहीं पाओगे और साथ ही जो है एग्ज़ाम जो है अच्छा भी नहीं जा पाएगा आपका, जिसकी वजह से। तो ये सारी बातें हैं जो सीबीएसई ने साफ कह दिया है कि वो एग्ज़ाम लेगी। अब आपको किसी और की बातों पे भरोसा नहीं करना है कि एग्ज़ाम नहीं लेगा, एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएंगे, ये सारी चीज़ें। तो आपको जो है ये आपको सिर्फ जो है गलत राह पर ले जाएगी, जहां पर आप जो है पे आप ये सोच के चलोगे कि आप जो है एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएगा, हम नहीं पढ़ते। तो काफ़ी सारे ऐसे बच्चे होते हैं, लेकिन आप पढ़ोगे तो आपके लिए अच्छा है, पढ़ाई कभी बर्बाद नहीं जाती। एग्ज़ाम होगा तो भी सही, नहीं होगा तो भी सही, लेकिन जहाँ तक है चांसेस बहुत ज़्यादा है कि एग्ज़ाम होंगे आपके। तो ये सारी चीज़ें थी, और आपको जो है कल से जो है तैयारी करवाया जाएगा हिस्ट्री ज्योग्राफी का, तो आपको रेडी रहना है। कल से आप जो है वीडियोस पाओगे, टेन ईयर करवाया जाएगा और 2020 से चालू है ये, 2020 का क्वेश्चन पेपर लेंगे हम, उसको सोल्व करेंगे, फिर 2019, 18, 16, 17 ऐसे करेंगे। और साथ ही ज्योग्राफी के आप जो है अलग से भी वीडियोस पाओगे, तो वो सारी चीज़ें हैं और बहुत अच्छा तरीका है कि आप बहुत अच्छे नंबर पा सकते हो इस वीडियो से। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। कल से रेडी रहना है आपको। तो यही था आज का ये वीडियो। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। सभी बच्चों के साथ शेयर करें ताकि सभी बच्चों को पता चल सके कि आपके जो है क्वेश्चन पेपर के जो सॉल्यूशन है वो स्टार्ट हो रहे इस चैनल पर। तो यही था आज का ये वीडियो। मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।